हेलो एवरीवन, कल हमने फिजिकल वर्ल्ड में डिराइव्ड और फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज देखी थी। आज हम उसके आगे के टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि यूनिट्स या मात्रक क्या होते हैं। कल हमने भौतिक राशियाँ देखी थी और हमने कहा था कि कुछ ऐसी टर्म्स होती हैं फिजिक्स में जिनकी सहायता से हम फिजिक्स के रूल्स को समझाते हैं। वो जो राशियाँ हैं वो भौतिक राशियाँ या फिजिकल क्वांटिटीज कहलाती हैं। भौतिक राशियों की दूसरी डेफिनेशन दी जाए तो वो राशियाँ जिन्हें आप माप या तोल सकते हैं उन्हें भौतिक राशियाँ कहते हैं। जैसे आपका द्रव्यमान, लंबाई, समय, इस टाइप की जो चीजें हैं उन्हें भौतिक राशियाँ कहते हैं। मात्रक क्या चीज होती है कि कोई भी भौतिक राशि ले लीजिए, मान लीजिए हम लंबाई ले रहे हैं, तो किसी भी भौतिक राशि की एक निश्चित मात्रा होती है जिसे परिभाषा के तौर पे या फिर स्टैंडर्ड रूप में हम स्वीकृत कर लेते हैं और इस मात्रा को हम उसके स्टैंडर्ड के रूप में, उस राशि के मापन के स्टैंडर्ड के रूप में काम में लेते हैं। जैसे कि आपने देखा लंबाई एक भौतिक राशि है। अब इस लंबाई का मात्रक है वो अगर मैं मीटर मान लूं, लंबाई का मात्रक अगर मीटर मान लिया जाए तो इस लंबाई को नापने के लिए आप मीटर का यूज करेंगे। यहाँ पर मीटर क्या है, मात्रक होगा इसका लंबाई का। और डेफिनेशन कैसे दी जा रही है कि मात्रक या यूनिट जो होती है वो किसी भी भौतिक राशि की एक निश्चित मात्रा होती है जिसके टर्म्स में हम उस भौतिक राशि को नाप सकते हैं। कल आपने भौतिक राशियों के प्रकार देखे थे, मूल भौतिक राशियां और व्युत्पन्न भौतिक राशियां। उसी प्रकार से मात्रक भी दो प्रकार के होते हैं, मूल मात्रक और व्युत्पन्न मात्रक। कल आपने फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज यानी कि मूल भौतिक राशियां देखी थी, ऐसी भौतिक राशियां जो अन्य राशियों पर डिपेंड नहीं करती, अपने आप में इंडिपेंडेंट होती हैं। उसी तरीके से मूल मात्रक क्या होते हैं, ऐसे मात्रक जो अपने आप में इंडिपेंडेंट होते हैं, अन्य मात्रकों पर निर्भर नहीं करते, उन्हें आप मूल मात्रक कहते हैं। इसी प्रकार अगर आपको व्युत्पन्न मात्रक की डेफिनेशन देनी हो तो ऐसे मात्रक जो मूल मात्रकों से मिलकर बने होते हैं, यानी कि अपने आप में स्वतंत्र नहीं होते, मूल मात्रकों पर निर्भर करते हैं, उनसे मिलकर बने होते हैं, ऐसे मात्रक व्युत्पन्न मात्रक या डिराइव्ड यूनिट्स कहलाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर joule, newton, volt, metre square, इस टाइप के जो मात्रक हैं वो व्युत्पन्न मात्रक की श्रेणी में आते हैं।
आगे हम देखते हैं मात्रकों की पद्धतियाँ। मोस्टली सभी जगह मोटे मोटे रूप से चार जो पद्धतियाँ हैं, वो काम में ली जाती हैं। पहली पद्धति आपकी कहलाती है सीजीएस, दूसरी एफपीएस, तीसरी एमकेएस और चौथी होती है आपकी एसआई यूनिट्स या अंतर्राष्ट्रीय मानक पद्धति। क्या होती हैं? देखिए, हर प्रकार की पद्धति में जो पहली तीन है सीजीएस, एफपीएस और एमकेएस, इन तीनों में हम लंबाई, द्रव्यमान और समय, इन तीनों के मात्रक स्टैंडर्ड लेकर चलते हैं। जैसे तीन ही चीजों के मात्रक देखने हैं आपको, लंबाई, द्रव्यमान और समय। सीजीएस पद्धति में लंबाई का मात्रक सेंटीमीटर, द्रव्यमान का मात्रक ग्राम और समय का मात्रक सेकंड होता है। सेंटीमीटर सी से स्टार्ट होता है, ग्राम जी से और सेकंड एस से। इन तीनों के फर्स्ट लेटर मिलाकर इसे बोल दिया जाता है सीजीएस पद्धति। इसे फ्रेंच या मीट्रिक पद्धति भी कहते हैं। दूसरी पद्धति हमारे पास आती है एफपीएस पद्धति। वही तीन चीजें देखनी है, लंबाई, द्रव्यमान और समय। एफपीएस में लंबाई को आप फुट में नापते हैं, द्रव्यमान को पाउंड में नापते हैं और समय को सेकंड में नापते हैं। तीनों के फर्स्ट लेटर फुट, पाउंड और सेकंड का फर्स्ट फर्स्ट लेटर मिलाकर इस पद्धति का नाम एफपीएस पद्धति पड़ता है। तीसरी मिलती है आपको एमकेएस पद्धति, यानी कि लंबाई मीटर में, द्रव्यमान किलोग्राम में और समय सेकंड में। तीनों का फर्स्ट लेटर ले लीजिए, metre, kilogram, second, M K S, यानी कि इन तीनों के फर्स्ट लेटर को मिलाकर आपको जो पद्धति मिली वो मिली आपको एमकेएस पद्धति। मेनली ये तीन system units, system of units पाई जाती हैं या स्टडी की जाती हैं। एक fourth system system of units जो है वो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति या इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स या इसे एसआई यूनिट्स भी कहते हैं। ये जो एसआई सिस्टम है ये पूरे वर्ल्ड में कंसीडर किया जाता है, यानी कि किसी भी भौतिक राशि को नापने के लिए सबसे जो स्टैंडर्ड है इंटरनेशनल लेवल पर जो यूज किया जाता है वो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति या एसआई सिस्टम को यूज किया जाता है। ये जो एसआई सिस्टम है ये एमकेएस पद्धति का ही एक्सटेंशन है, यानी कि उसका ही विस्तार है। एमकेएस में आपके पास तीन मात्रक थे, मीटर, किलोग्राम और सेकंड।
इस पद्धति में सात मूल मात्रक और दो पूरक मात्रक लिए जाते हैं। यानी तीन तो वही मीटर, किलोग्राम और सेकंड जो आपने एमकेएस में लिए थे, उसके अलावा चार और मूल मात्रक लिए जाते हैं और दो पूरक मात्रक लिए जाते हैं। इन सात मूल मात्रक और दो पूरक मात्रकों को कंबाइंड फॉर्म में आप एसआई सिस्टम या एसआई यूनिट्स कहते हैं। अब देखिए एसआई सिस्टम में जो सात मूल राशियाँ थी वो कौन कौन सी हैं और उनके मात्रक क्या क्या होते हैं, ये आपको इस टेबल में दिखाई दे रहे हैं। मूल भौतिक राशियाँ तो लंबाई, द्रव्यमान और समय थी, उसके अलावा चार राशियाँ ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा, ये चार और मूल राशियाँ एसआई सिस्टम में मानी जाती हैं। इनके मात्रक और उनके संकेत आपको टेबल में दिखाई दे रहे होंगे। ये सातों भौतिक राशियाँ, मात्रक और इनके संकेत, ये सातों आपको याद रखने हैं। एसआई सिस्टम में सात मूल भौतिक राशियों के अलावा आपने देखा था कि दो पूरक भौतिक राशियाँ भी होती हैं। ये पूरक भौतिक राशियाँ हैं समतल कोण और घन कोण। समतल कोण को रेडियन में नापा जाता है, इसलिए इसका मात्रक रेडियन होता है और संकेत आरएडी लिखा जाता है। घन कोण को स्टेरेडियन में नापा जाता है, इसलिए इसका मात्रक स्टेरेडियन होगा और संकेत एसआर से दिया जाता है। अब देखिए एक और टर्म जो आपने पढ़ी थी, व्युत्पन्न राशियाँ और व्युत्पन्न मात्रक। तो व्युत्पन्न राशियों के जो मात्रक होंगे उन्हें आप व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। व्युत्पन्न राशियाँ कौन सी होंगी? ऐसी राशियाँ जो इंडिपेंडेंट नहीं होती, मूल भौतिक राशियों से मिलकर बनी होती हैं। व्युत्पन्न मात्रक कौन से थे? ऐसे मात्रक जो इंडिपेंडेंट नहीं होते, मूल मात्रकों से मिलकर बने होते हैं। जैसे व्युत्पन्न राशियों के कुछ एग्जाम्पल मैंने टेबल में इंक्लूड किए। फॉर एग्जाम्पल, क्षेत्रफल एक व्युत्पन्न भौतिक राशि है। अब देखिए लंबाई का मात्रक होता था आपका मीटर, स्टैंडर्ड जो था मीटर। क्षेत्रफल आपको मिलता है लंबाई गुणा चौड़ाई या फिर लंबाई गुणा लंबाई जैसी भी आपकी आकृति है। तो लंबाई का मात्रक मीटर था, चौड़ाई का मात्रक भी मीटर होगा, इसलिए क्षेत्रफल का मात्रक आपको मिलता है मीटर इंटू मीटर यानी कि वर्ग मीटर। इसलिए इसका व्युत्पन्न मात्रक मिल गया आपको वर्ग मीटर और लिखा जाता है मीटर स्क्वायर के रूप में। अब देखिए क्षेत्रफल का मात्रक आपको मिला वर्ग मीटर यानी कि मीटर इंटू मीटर या फिर मीटर स्क्वायर। मीटर स्क्वायर आपका मीटर इंटू मीटर, मीटर एक मूल मात्रक है, उसको दो बार गुणा करने पर आपको क्षेत्रफल का मात्रक मिल रहा है, लेकिन मूल मात्रकों पर डिपेंड कर रहा है, इसलिए वर्ग मीटर जो होगा वो व्युत्पन्न मात्रक होता है। इसी प्रकार से वेग का मात्रक है मीटर पर सेकंड।
मीटर एक मूल मात्रक है, सेकंड भी मूल मात्रक है, लेकिन मीटर पर सेकंड जो वेग का मात्रक है वो दो मूल मात्रकों मीटर और सेकंड पर निर्भर कर रहा है, इसलिए ये एक व्युत्पन्न मात्रक कहलाता है। इसी टाइप से आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपकी बुक्स में मिल जाएँगे जो कि व्युत्पन्न भौतिक राशियों को बताते हैं और उनके मात्रक बताते हैं।